आज पूरे देश के अंदर केवल दिल्ली नहीं पूरे देश के अंदर आज लॉइंड ओर्डर की स्थिती खराब होती जा रही है दिन बर दिन बिगड़ती जा रही है जिसको लेके मैं बहुत ज्यादा चिंतित हूं और लोगों में एक किसम का डर है केवल मुसल्मान नहीं हिंदूओं के अंदर सिखों के अंदर क्रिस्चन के अंदर सभी नागरिकों के अंदर ये डर है कि जब उन्हें कहा जाएगा कि आप साबित करो कागस दिखाओ कि आप देश के नागरिक हो तो इस देश में गरीबों के पास कागस नहीं है सतर परसेंट से जादा लोगों के पास कुछ भी दिखाने को नहीं होगा, कागज दिखाने को नहीं होगे तो फिर उन लोगों को कहा जाएगा कि आप देश छोड़ के जाओ, तो वो कहा जाएंगे ये देश तो अपना है, ये देश तो सब लोगों का है, यहीं पैदा हुए, हमारे बाप, दादा, पड़दादे सब यहीं पैदा हुए, तो वो लोग कहां जाएंगे, तो सभी लोगों के मन में डर पैदा हो गया है कि हमारे साथ क्या होगा, क्या बरताव होगा, खास कर गर बड़ी जरूरत इस टाइम है तो युवाउं को रोजगार देने की है, हम सब लोगों को मिलके इंतजाम करना चाहिए कि हमारे बच्चों के लिए हम रोजगार पैदा करें और इस कानून के मेरे इसाब से कोई जरू है